इस फिल्म की शुरुआत एक नोट से होती है जिसमें लिखा होता है कि मिलान नाम के सोलर पावर इनोवेटर को आज से 10 साल पहले वर्ल्ड वॉर के टू के समय का एक ब्लूप्रिंट मिला, जिसमें एक यूएफओ को देखा गया। इसलिए उसने यूएन के एक एजेंट के साथ मिलकर इसकी जानकारी निकाली, जिसके बाद वो एक टॉप सीक्रेट मिशन पर लग गए, जिस मिशन का उद्देश्य एलियन से बात करना था। लेकिन बाद में मिलान यूएन एजेंट से हट गए क्योंकि उन्हें मालूम पड़ गया कि वो एलियंस का प्रयोग सेना के लिए करने वाले हैं। और हमें ये भी बताया जाता है कि ये मूवी मिलान की सच्ची घटना पर आधारित है। अब अगले सीन में हम एक लड़की टेरी को देखते हैं, जिसे रॉबर्ट नाम का लड़का एक लॉकेट दे रहा होता है। वहीं झील के किनारे एक लड़की फ्लोरा अपने बच्चे को लिए परेशान खड़ी होती है, जिसके बाद हम एक एयरप्लेन पायलट्स को देखते हैं जिन्हें हवा में अपने आसपास किसी उड़ती हुई चीज के होने का एहसास होता है और वो चीज उनके एयरप्लेन से होते हुए गुजर जाती है, जिससे उनका संपर्क कंट्रोल रूम से टूट जाता है। इधर फ्लोरा को एक स्पाइरल जैसा सिंबल दिखाई देता है और तभी उसके ऊपर बहुत ज्यादा रोशनी पड़ती है, जिससे मानो वो पॉजेस हो गई हो, और तभी वो अपने बच्चे के साथ पानी में कूद जाती है, जिसके बाद ये सीन यही कट हो जाता है। अब अगले सीन में हम टेरी को अपने पिता Martin के साथ देखते हैं, जहां Martin टेरी के कॉलेज की छुट्टियां हो जाने के कारण वो उसे घुमाने के लिए अपने कॉटेज में लाया होता है। दरअसल Martin की पत्नी Johana का दो साल पहले अपहरण हो गया था, पर अब वो कहाँ है कोई नहीं जानता। और Martin को किसी अनजान कारण से ना तो उसे अपनी पत्नी का नाम याद है और ना ही उसकी शक्ल। अब रात को खाने के समय टेरी Martin को अपने बॉयफ्रेंड रॉबर्ट के बारे में बताती है, जिस पर वो कहता है कि ये तो बहुत अच्छी बात है, मैं उससे जरूर मिलना चाहूंगा, जिसे सुनकर टेरी खुश हो जाती है। अब Martin जब सो रहा होता है तो वो एक सपना देखता है जिसमें वो Johana के साथ उसी स्पाइरल सिंबल के बीच लेटा होता है, लेकिन अगले ही पल Johana गायब हो जाती है, जिससे डरकर Martin की आंखें खुल जाती है और तभी कार का हॉर्न भी बजने लगता है और चारों ओर धुआं धुआं हो जाता है। इसलिए वो तुरंत टेरी के कमरे में जाता है, पर वो उसे कहीं दिखाई नहीं देती। फिर अचानक से उसे टेरी खिड़की से बाहर जंगल की तरफ जाते हुए दिखाई देती है, इसलिए वो तुरंत घर के बाहर आकर उसे वापस बुलाता है, लेकिन वो उसकी एक नहीं सुनती, मानो वो पोजेस हो। वहीं Martin को टेरी के आसपास कई सारे छोटे छोटे एलियंस दिखाई देते हैं, इसलिए वो एक फ्लेयर लेकर टेरी के पीछे जाता है और फिर टेरी किसी तरह की यूएफओ के अंदर चली जाती है और कोई अनजान फोर्स Martin को घसीटते हुए यूएफओ से दूर करके पेड़ से टकरा देती है, जिससे वो बेहोश हो जाता है और फिर उसकी आंख सीधे हॉस्पिटल में खुलती है, जहां वो नर्स से टेरी के बारे में सवाल करता है, लेकिन वो उसे कुछ नहीं बताती।
उसी वार्ड में रायन नाम का ऑफिसर खिड़की पर वही स्पाइरल सिंबल बनाता है, जो एक एमआईबी टाइप की ऑर्गेनाइजेशन से है और उसके साथ रॉबर्ट भी होता है। वो मार्टिन से कहता है कि कल तुम्हारे कॉटेज में भूकंप आया था, जिससे बचने के लिए तुम दोनों जंगल में भाग गए। तुम तो हमें मिल गए, पर टेरी गायब है। यदि उसके गायब होने में तुम्हारा हाथ हुआ तो मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। जो सुनकर मार्टिन एकदम परेशान हो जाता है और तभी वहाँ नर्स आ जाती है, इसलिए रे वार्ड के बाहर चला जाता है। पर नर्स के जाते ही मार्टिन चुपके से खिड़की से बाहर भाग जाता है, जहाँ रे के साथ ही उसके पीछे पड़ जाते हैं। मार्टिन अब उनसे बचते हुए ऑफिस आकर अपने कंप्यूटर से रे की सारी जानकारी निकालता है और गाड़ी पर सवार होकर अपने कॉटेज के पास आता है, जहाँ रे और बाकी पहले से मौजूद होते हैं। रे उसे अपने टैबलेट से टेरी के कपड़े की फोटो दिखाकर कहता है कि इस पर गोली के निशान है, जिससे साफ पता चलता है कि तुमने टेरी को शूट करके मार दिया। पर मार्टिन अपनी सफाई में कहता है कि मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया, तुम लोग गलत समझ रहे हो और ना ही यहाँ कोई भूकंप आया था। लेकिन वो उसकी एक नहीं सुनते और उसे पकड़ने की कोशिश करते हैं, पर मार्टिन कैसे तो बचते हुए जंगल की तरफ भाग निकलता है। पर रे अंत में मार्टिन को मारकर बेहोश कर देता है, जिसके बाद सभी मार्टिन को वही बेहोश छोड़कर चले जाते हैं। अब अगले दिन मार्टिन को होश आता है और जंगल से निकलकर अपने कॉटेज के पास आता है और फिर अपने गाड़ी के कांच पर वही स्पाइरल सिंबल बनाता है, जिसके बाद वो कार पर सवार होकर एक इंटरनेट कैफे में आता है और नेट पर रिसर्च करके उन सभी लोगों की जानकारी निकालता है जिनका एलियन द्वारा अपहरण हुआ था, जिसमें उसे एक वीडियो मिलता है जो कि फ्लोरा की होती है जब वो पानी में गिरी थी। तभी फिर उसे Johana का लिखा हुआ आर्टिकल मिलता है, पर ना तो मार्टिन को Johana याद होती है और ना ही Johana को Martin. Martin फिर वहां से Johana का नंबर निकालकर उसे फोन करके बताता है कि एलियन ने मेरी बेटी का अपहरण कर लिया है, जिसे सुनकर Johana कहती है कि मेरे भी परिवार के एक सदस्य का एलियन ने अपहरण किया है, इसलिए मेरे पीछे वो ऑर्गेनाइजेशन वाले पड़े हैं और मुझे हमेशा स्पाइरल जैसा सिंबल भी दिखाई देता है। जिसे सुनकर मार्टिन कहता है कि मुझे भी वो सिंबल दिखाई देते हैं, पता नहीं आखिर ये सब क्या हो रहा है। फिर तभी कैफे में रे और उसके आदमी आ जाते हैं, जिस पर मार्टिन उन्हें मारते हुए रे से उसकी गन छीन कर उस पर ही तान देता है। वो फिर रे से टेरी के बारे में पूछता है, जिस पर रे कहता है कि वो कहाँ है मुझसे ज्यादा तुम ही जानते होंगे, इसलिए मार्टिन रे का टैबलेट लेकर वहाँ से भाग निकलता है। मार्टिन अब वहाँ से एक होटल रूम में आकर Johana को फिर से फोन करके कहता है कि मैंने रे का टैबलेट चेक किया, उसमें ऐसे कई सारे लोगों की जानकारी है जिनका एलियन ने अपहरण किया है। जिस पर Johana कहती है कि हम ये सारी बातें फोन पर नहीं कर सकते, शायद वो लोग तुम्हारा फोन ट्रेस कर रहे हो, इसलिए तुम मुझे ब्रिज के पास आकर मिलो। वहीं रॉबर्ट और रे को मार्टिन की लोकेशन का पता चल जाता है, इसलिए वो लोग तुरंत मार्टिन को पकड़ने निकल जाते हैं। दूसरी तरफ मार्टिन तुरंत ब्रिज के पास आ जाता है, जहां उसे Johana मिलती है, जो एक वैन के अंदर होती है, जिसमें Lance नाम का आदमी भी होता है, जो पहले उसी ऑर्गेनाइजेशन के लिए काम करता था और इसी ने मिलान का मूवी में किरदार निभाया है। जोआन मार्टिन को अपना फोन पानी में फेंक कर वैन में बैठने को कहती है, जिसके बाद वो तीनों एक सीक्रेट फैसिलिटी के रास्ते के पास आ जाते हैं। Lance अब उनसे कहता है कि तुम दोनों अकेले आगे बढ़ो, तब तक मैं देखता हूँ कि रे हमारा पीछा तो नहीं कर रहा, इसलिए दोनों आगे बढ़ने लगते हैं। जहां मार्टिन Johana से सवाल करती है कि एलियंस ने तुम्हारे परिवार में से किसे अपने साथ ले गए, जिस पर जॉन जवाब देता है कि मुझे कुछ भी याद नहीं, इसलिए Lance मुझे यहाँ ले आया, जिनका भी एलियंस द्वारा अपहरण हुआ है। Lance अब उन सभी की सुरक्षा के लिए उन्हें अपनी फैसिलिटी में रखता है और अब हम सब अपने आप को not chosen कहते हैं, यानी कि एलियन ने हमें छोड़कर हमारे परिवार के किसी और को अपने साथ ले गए। और Lance तुम्हें पहले से जानता है, वो कहता है कि तुम हम सब में सबसे खास हो, जो सुनकर मार्टिन हैरान हो जाता है क्योंकि वो Lance को भी नहीं जानता। अब Johana को एक विजन आता है जिसमें वो अपने आप को मार्टिन के कॉटेज में पाती है। वहीं मार्टिन को कॉटेज के बाहर किसी के होने का एहसास होता है, इसलिए वो गन लेकर बाहर जाती है, जहां सामने उन्हें छोटी टेरी दिखाई देती है। पर तभी Johana को भी वही हाथ अपने साथ घसीटने की कोशिश करता है, जिससे घबराकर वो विजन से बाहर आ जाती है। जिसके बाद वो दोनों फैसिलिटी के पास आ जाते हैं, जहां Johana मार्टिन को बताती है कि Lance एलियन से बातें करने की कोशिश में लगा है, जिसे सुनकर मार्टिन कहता है कि ऐसा संभव है, उसने कहा और तुमने मान भी लिया। और तभी वहां Lance आ जाता है, इसलिए मार्टिन उस पर गन तान देता है, लेकिन Johana उसे गन नीचे रखने को कहती है, जिसके बाद Lance मार्टिन को फैसिलिटी के लैब में लाता है, जहां कंप्यूटर में कई सारे नंबर्स चल रहे होते हैं, जिसे देखकर मार्टिन को एक और विजन आता है, जिसमें उसे फ्लोरा अपने बच्चे के साथ दिखाई देती है, जहां बच्चे की आंखें पूरी हरी होती है। जिस विजन को देख मार्टिन घबरा जाता है। अब Lance मार्टिन को अकेले में लाकर उसे बताता है कि मैं तुम्हें पहले से जानता हूँ, तुम्हारे अंदर दरअसल टेलीपैथी की शक्ति है जिससे तुम एलियन से बातें कर सकते हो, और Johana के परिवार के किसी भी सदस्य का अपहरण नहीं हुआ, बल्कि उसी का अपहरण हुआ था। पर कुछ ही दिनों बाद अचानक वो वापस आ गई। पर हैरानी की बात कि उसे अभी कुछ भी याद नहीं, पर तुम्हें अपने शक्तियों को पहचानना होगा और उसके लिए मैं तुम्हें ट्रेनिंग दूंगा। अब कुछ समय बाद Lance मार्टिन को अपनी सांसों पर नियंत्रण करना सिखाता है और उसे काफी देर तक ऐसा ही करने को कहता है। और मार्टिन के ऐसा करते ही उसे एक और विजन आता है जिसमें वो रोड पर चल रहा होता है, जहां उसे सामने टेरी दिखाई देती है, जिस पर फिर Lance कहता है कि जो तुमने अभी अनुभव किया उसे ही टेलीपैथी कहते हैं। अब अगले दिन रे अपने साथियों के साथ Lance की सीक्रेट फैसिलिटी के पास आकर सभी अपनी अपनी पोजीशन ले लेते हैं। इधर Martin अभी तक अपनी सांसों पर नियंत्रण कर रहा होता है और तभी उसे आभास हो जाता है कि रे अपने साथियों के साथ यहाँ आ गया है, इसलिए Lance के भी साथी तैयार हो जाते हैं और देखते ही देखते दोनों तरफ से फायरिंग शुरू हो जाती है। Lance अब Martin और Johana को एक टनल के पास लेकर आता है और Martin को एक नक्शा देकर कहता है कि नक्शे में दिए निशान को फॉलो करना, जिसके बाद वो दोनों को टनल के अंदर डालकर टनल सील कर देता है और रे से लड़कर उसे धाराशायी कर देता है। पर तभी वहाँ रॉबर्ट आकर उस पर गन तान देता है, लेकिन पीछे से Lance का एक साथी आकर रॉबर्ट पर गन तान देता है, जिसके बाद वो और Lance वहाँ से चले जाते हैं। दूसरी तरफ Martin और Johana दोनों टनल से बाहर आकर जंगल में पहुंच जाते हैं, जहां उन्हें एक दीवार और गेट दिखाई देता है और तभी Martin को फ्लोरा का विजन आता है, जिसे देख वो समझ जाता है कि उसे कहाँ जाना है, इसलिए वो दोनों एक छोटे रास्ते से दीवार की दूसरी तरफ आ जाते हैं, जिसके बाद वो अपनी कार पर सवार होकर नक्शे के अनुसार किसी वीरान जगह पहुंच जाते हैं, जिसे देख Martin कहता है कि ऐसा लगता है कि मैं पहले भी यहाँ आ चुका हूँ। इधर रे भी अपने आदमियों के साथ उस गेट तक पहुंच जाता है और गेट को विस्फोट करके आगे बढ़ने लगता है। दूसरी तरफ Martin को अब फ्लोरा अपने बच्चे के साथ दिखाई देती है। वो अब उससे टेरी के बारे में सवाल करता है, लेकिन वो उसे कुछ नहीं बताती और तभी सामने से टेरी आ जाती है, जिसे देख Martin की खुशी का ठिकाना नहीं रहता। पर फ्लोरा टेरी से कहती है कि हमें अब चलना चाहिए, इसलिए फिर टेरी Martin को आगे बढ़ने का कहकर फ्लोरा के साथ वहां से चली जाती है। अब उसके जाने के बाद Martin और Johana फिर से आगे बढ़ने लगते हैं और आगे बढ़ते हुए वो एक पोर्टल के पास पहुंच जाते हैं, पर Johana पीछे ही रुकती है और Martin पोर्टल के अंदर चला जाता है, जहां उसे एक एलियन दिखाई देता है, जो Martin से सवाल करता है कि क्या तुम्हें हमारे साथ बिताए समय याद है, जिस पर Martin कहता है कि मुझे कुछ भी याद नहीं, तुम कौन हो। इधर रे को फ्लोरा दिख जाती है और उसके साथ टेरी भी होती है, जिसे देख रॉबर्ट उसके गले लग जाता है, पर रे टेरी को शूट कर देता है, जिससे वो वहीं अपना दम तोड़ देती है, जो देखकर रॉबर्ट एकदम घबरा जाता है, जिसके बाद सभी मिलकर फ्लोरा पर भी गोली चलाते हैं, लेकिन सारी गोलियां उसके पास आकर रुक जाती है और फिर वो उन सभी लोगों को हवा में उड़ाकर टेलीपोर्ट कर देती है, यानी कि उसके पास भी कोई शक्ति है। इधर एलियन Martin को एक शॉकिंग जानकारी देता है कि तुम यहाँ कई साल पहले आए थे, तब मैंने ही तुम्हें टेरी को दिया था, जो कि आधी इंसान और आधी एलियन है, क्योंकि तुम्हारी और Johana की कोई संतान नहीं थी। और हाँ, Johana कोई और नहीं बल्कि तुम्हारी ही पत्नी है। हम इंसानों का अपहरण करते हैं ताकि वो एलियन के बच्चों को माता पिता की तरह प्यार करे। जब से रॉसवेल में हमारी शिप बर्बाद हुई तब से हम सभी एलियंस यहाँ आकर रहने लगे और उन सभी इंसानों को भी यहाँ छिपा कर रखते हैं। हमने Johana का भी अपहरण किया था और तब से तुम्हारी और टेरी की याददाश्त खत्म कर दी ताकि तुम्हें Johana के बारे में कुछ याद ना हो। पर हमने कुछ समय बाद Johana की भी याददाश्त मिटाकर उसे वापस लोगों के बीच छोड़ दिया ताकि वो भी अपना जीवन अच्छे से बिता सके। अब ये सब जानने के बाद Martin के साथ Johana को भी सारी चीजें याद आ जाती है, जिसके बाद Martin पोर्टल से बाहर आकर Johana से मिलता है और फिर दोनों एक दूसरे से मिलकर काफी खुश हो जाते हैं। फिर तभी Martin को एक और विजन आता है जिसमें रे जब Lance उसके साथ काम करता था वो दोनों रॉबर्ट के साथ Martin के घर आए हुए थे, क्योंकि उन्हें टेरी पर शक हो गया होता है कि वो पूरी तरह से इंसान नहीं है। और इसी दौरान रॉबर्ट की टेरी से दोस्ती भी हो जाती है और तब उसने और Johana ने वो स्पाइरल सिंबल बनाया जो कि सारे इंसान और एलियन के एक साथ होने की प्रतीक है, जिसके बाद Martin विजन से बाहर आ जाता है। अब एलियन Martin से कहता है कि मैं तुम्हें एक और मौका दे रहा हूँ टेरी के साथ एक नया जीवन गुजारने का, और उसकी इतना कहते ही टेरी फिर से जीवित हो जाती है, जिसे देखकर रॉबर्ट बहुत खुश हो जाता है। जिसके बाद Martin और टेरी दोनों उसी गाड़ी में आ जाते हैं जब मूवी की शुरुआत में दोनों कॉटेज के लिए निकल रहे थे। वहीं रे भी दूर पहाड़ों के अंदर टेलीपोर्ट होकर पड़ा होता है और इसी मिक्स फीलिंग के साथ ये मूवी यहीं समाप्त हो जाती है। अब अगर हम मूवी की बात करें तो, तो मुझे ये मूवी बिलो एवरेज लगी, क्योंकि कई सारी चीज़ों को मूवी में नहीं बताया गया है, जैसे कि एंडिंग में भी कुछ डिटेल नहीं दी गई कि यदि वो फिर से कॉटेज में जाएंगे तो फिर से उनके साथ सेम वही चीज़ें होंगी, क्योंकि रे अब भी जीवित था। तो क्या ये लूप इसी तरह चलता रहेगा? इसका कोई भी जवाब नहीं दिया है। पर अगर आपको कोई जवाब सूझा हो तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। और आज के वीडियो में इतना ही।
आशा है आपको मेरी एक्सप्लेनेशन पसंद आई। यदि हाँ तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट करना ना भूलें। मिलते हैं अगले एक्सप्लेनेशन वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।